मैं आपको बताने जा रही हूँ एग quality के बारे में, यानी अंडे की गुणवत्ता के बारे में। किन चीज़ों की वजह से एग quality पे प्रभाव होता है और एग quality कैसे प्रभावित होती है, मैं आपको बताने जा रही हूँ। सबसे पहला वजह होता है महिला की उम्र, यानी उम्र के साथ साथ जो अंडे की quality होती है वो बहुत ज़्यादा प्रभावित होती है, वो कम होती जाती है। और एक समय ऐसा आता है जब महिला की जो अंडे की quality है वो इतनी प्रभावित हो जाती है कि बच्चों, बच्चे होने पे जेनेटिक प्रॉब्लम होने की बहुत ज़्यादा चांस हो जाती है। दूसरा रीज़न होता है लाइफस्टाइल फैक्टर। अगर किसी महिला का लाइफस्टाइल अच्छा नहीं है, वो सेडेंट्री लाइफ है, मतलब दिन भर बैठी रह, बैठ के काम करना, एक्सरसाइज नहीं करना, मेडिटेशन नहीं करना, मेडिटेशन योगा कुछ भी नहीं करना, सिर्फ सेडेंट्री लाइफ फॉलो करना, तो इससे भी एग की quality इफेक्ट होती है। तीसरा रीज़न होता है डाइट। सो एग quality पे डाइट का बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। अगर आप हेल्दी डाइट नहीं ले रहे हो, आप डाइटरी फाइबर्स इंक्लूड नहीं कर रहे हो अपनी डाइट में, आप नेचुरल फूड इंक्लूड नहीं कर रहे हो, तो आपके एग की quality ड्रास्टिकली रिड्यूस हो जाती है। तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप प्रेगनेंसी के लिए ट्राई कर रहे हो तो आपको नेचुरल डाइट, हेल्दी डाइट लेनी है। फिर अगला रीज़न होता है एडिक्शन। अगर कोई महिला को किसी चीज़ का एडिक्शन है, यानी वो सिगरेट पीती है या तंबाकू खाती है या अल्कोहल का सेवन करती है, तो इससे भी एग quality पे इफेक्ट कर हो, होने की चांस होती है। तो अगर आप प्रेगनेंसी के लिए ट्राई कर रही हैं तो आपको इन सब चीज़ों का सेवन छोड़ देना चाहिए। फिर अगला रीज़न है मेडिकल डिसऑर्डर। मेडिकल डिसऑर्डर यानी अगर वो महिला किसी भी प्रॉब्लम से ग्रसित है, यानी उसको थायराइड की प्रॉब्लम है या उसका ब्लड शुगर हाई है यानी डायबिटीज़ है या और कोई मेडिकल प्रॉब्लम है यानी लिवर की प्रॉब्लम, किडनी की प्रॉब्लम, तो उसमें भी एग quality इफेक्ट होती है। जो हमारी बॉडी में ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस बनता है वो डायरेक्टली एग को इफेक्ट करता है। तो अगर आप इन प्रॉब्लम में से किसी भी प्रॉब्लम से ग्रसित हैं तो आप अपने डॉक्टर से मिलकर अपनी इलाज ज़रूर करवाएं, क्योंकि इसमें भी एग quality का इफेक्ट कर, होता है। तो आपको प्रेगनेंसी अचीव करने के लिए अपनी एग quality को अच्छा करना बहुत ज़रूरी है। Okay, thanks.